तो अभी रुकना है, वो प्रसंग आएगा जब चुनाव चल रहे होंगे तब। जब चुनाव चल रहे हैं तो आपको बताया जाता है एक और बहुत ही बखूबी एक कहानी कि हमने पकड़ा है ऐसे लोगों को जो वहां से रुपया लेके अभी चुनाव के वक्त चुनावी माहौल में रुपया देने आ रहे हैं। कभी आप सोच सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय बॉडी कस्टम्स के जो बॉर्डर्स हैं और भारत की जो सीमाएं हैं, छत्तीसगढ़ पुलिस पुलिस करती है? कैसे हुआ ये, क्यों हुआ ये, कब हुआ ये? या सिर्फ इसलिए हुआ कि चार दिन बाद पहली वोटिंग है और पंद्रह दिन बाद सब खत्म है चुनाव, और एक कोरियर का व्यक्ति एक वक्तव्य देता है, आपको मालूम है ये वक्तव्य कैसे निकाले जाते हैं ED द्वारा, और उस वक्तव्य के आधार पे आप पूरी कहानी बनाते हैं। उसके बाद सबसे दुर्भाग्य की बात, सब्जेक्ट टू इन्वेस्टिगेशन। कहानी बनाने के बाद सब्जेक्ट टू इन्वेस्टिगेशन। क्या आप सोचते हैं कि गधे हैं लोग या घास खाते हैं? उनकी आप इंटेलिजेंस को अपमानित कर रहे हैं कि हम पहले आरोप लगा देंगे, चुनाव के वक्त हम रेड कर देंगे, एक व्यक्ति का हम अभियान ले तो वक्तव्य ले लेंगे और बाद इन्वेस्टिगेट करेंगे। जो इन्वेस्टिगेशन छत्तीसगढ़ पुलिस ने करके आपको डेढ़ साल पहले दे दिया है, एक साल पहले दे दिया है, कभी आपने देखा है ऐसा? और मैं आपको बताना चाहता हूं प्रताड़नाओं के बारे में, ये मामले वैसे बताऊं मैं आपको, छत्तीसगढ़ के कई अफसरों के ऊपर इस चुनाव से पहले, मैं इस चुनाव की बात नहीं कर रहा हूं, कई मामले उच्चतम न्यायालय में लंबित हैं, प्रताड़नाएं कई जगह हुई हैं और लगभग दस ऑर्डर या आठ ऑर्डर आदेश उच्चतम न्यायालय के आंतरिक रूप से स्टे ऑर्डर्स इन व्यक्तियों को मिले हैं, अफसरों को, छत्तीसगढ़ के अफसरों को, भूपेश बघेल सरकार के अफसरों को हो रहे हैं। अगली तिथि उसकी बाईस नवंबर है। अब जो ये नाम आपको बताए जा रहे हैं वो जानबूझकर बिना किसी तथ्य के वो लोगों के नाम लिए जा रहे हैं जो बघेल सरकार के काम में असिस्टेंस देते हैं, मुख्यमंत्री के ऑफिस को सहायता देते हैं। पॉलिटिकल एडवाइजर विनोद वर्मा, मनीष बंछोर, आशीष वर्मा, विजय भाटिया इत्यादि इत्यादि नाम है। इनके बारे में अभी तक एक तथ्य चार्जशीट पे नहीं दिया गया है। इनको बताया नहीं जाता है कि तुम अभियुक्त हो या साक्ष्य के रूप से बुलाए जा रहे हो, as a witness an accused. Vinod Verma के यहां रेड करते हैं तो वो कुछ ऐसी चीजें लेते हैं जिसकी रिसीट्स उठाई जाती है, सोलह साल पुरानी परचेजेस हैं, सिक्सटीन इयर्स। विजय भाटिया के यहां जाते, वो खुद अस्पताल में हैं, उनकी बीवी बीमार है, रेड के दौरान उनको फिर भी उनकी जांच की जाती है। उसके बाद भाटिया जी मुंबई के अस्पताल में भर्ती होते हैं, वहां भी जाकर प्रश्नोत्तर होता है। ये ED है, इलेक्शन डिपार्टमेंट है बीजेपी का, या क्रूर द्योतक है?
और ये सब होता है लगभग एक ऐसी चीज के विषय डेढ़ साल पहले से। मैं हिंदी में अपनी बात संक्षिप्त में खत्म करने से पहले ये कहना चाहूंगा कि आज ये प्रवर्तन निदेशालय जिसको कहा है, जिसने अपनी पूरी विश्वसनीयता खो दी है, खत्म कर दी है, वो आज झूठ का कार्यालय है, प्रवर्तन कार्यालय नहीं है। पूरी तरह से झूठ का पुलंदा है। तोता अगर किसी को आप कह सकते हैं तो तोता ये है, और आप तोते की पूरी प्रक्रिया देख रहे हैं। जो मुद्दे का उच्चतम न्यायालय में अभी तक लंबित हैं, छत्तीसगढ़ के विषय में लंबित हैं, 22 तारीख को उनकी सुनवाई होने वाली है अन्य केसेस में। उन मुद्दों में ये मुद्दा भी है कि आप किसी को बुलाते हैं, बताते नहीं हैं कि वो साक्ष्य है या अभियुक्त है, और अपनी मनमर्जी से आखिरी समय पे उसको अरेस्ट करें या न करें। आप किसी के पास कोई रुपया आ जाए, उसका उसको कोई मतलब नहीं उस रुपये से कैसे उसने मनी लॉन्ड्रिंग की, कुछ उसका इस्तेमाल किया, सिर्फ रुपया आने से एबीसी से ट्रैवल करके डी के पास आए तो उसको आप मनी लॉन्ड्रिंग मान लेते हैं। बेल के प्रावधान को आप करके लागू करते हैं। ये सब मुद्दे छत्तीसगढ़ के विषय में उच्चतम न्यायालय में लंबित हैं। हम यही कहेंगे कि कानून सबसे बड़ा होता है, अगर इनको किसी का भय नहीं है तो उच्चतम न्यायालय इनको कानून सिखाएगा, हमें इसका विश्वास है, इसकी आशा है। और इस प्रकार से चुनाव की लेवल प्लेइंग फील्ड को खत्म करना, मैं समझता हूं हर संवैधानिक अथॉरिटी को, को इसका नोट लेना चाहिए। चुनाव आयोग का भी इसमें अधिकार क्षेत्र बनता है कि जो लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए उसको ये बराबरी का नहीं रहने दे रहे हैं। इस मामले में हम भर्त्सना करते हैं और सबसे इसका अच्छा उत्तर आने वाला है छत्तीसगढ़ की जनता जनार्दन से, जो आपको निकट भविष्य में मिलेगा। Want in English or you?
साथियों, <clears throat> मैं सिर्फ यही कहूँगा, उसके बाद आपके सवाल भी लेंगे, कि छत्तीसगढ़ में भारतीय